Hello everyone, welcome back to my channel. I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए बढ़ते हैं आज के टॉपिक की तरफ। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं electrophilic substitution के बारे में। लास्ट वीडियो में मैंने इसको आपको काफी डिटेल में समझा दिया था। इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिसको मैंने यहाँ पे लिख दिया, एक बार इसको आप रीड कर लीजिए। For electrophilic substitution halogens are deactivating group. Last video मैंने आपको एक्सप्लेन किया था कि जो हैलोजन होते हैं वो क्या करते हैं, रिंग को डीएक्टिवेट कर देते हैं, जिसकी वजह से वहां पर कोई सा भी electrophilic substitution हो ही नहीं पाता। But if by any chance electrophilic substitution is happened और forced, then it will be occur at ortho and para position. लेकिन अगर कहीं पे आपको electrophilic substitution कराना है, ठीक है, फोर्सफुली आपको कराना ही है, तो वहां पर कौन सी पोजीशन पे आपका electrophilic substitution होगा, कहां पर, ऑर्थो एंड पैरा पे। क्यों होगा? क्योंकि आपके इलेक्ट्रॉन की जो डेंसिटी है वो सबसे ज्यादा ortho position and para position पे होगी। लास्ट वीडियो में इसको मैंने एक्सप्लेन किया है, अगर आपने चेक नहीं किया वो वीडियो तो प्लीज उसको देख लीजिए। अब हम इसके अंदर पढ़ने वाले हैं chlorination, chlorination electrophilic substitution के अंदर, ठीक है। Chlorination जो है आपका, यहाँ पर बात हो रही है क्लोरोनियम आयन की, ठीक है, Cl plus मतलब क्लोरोनियम आयन। यहाँ पर मान लीजिए हमने कोई हेलोएरिन लिया, सपोज कीजिए हमने ले लिया क्लोरोबेंजीन, ठीक है, प्लस Cl2। Arrow के ऊपर अब हम क्या ले रहे हैं, यहाँ पर हम लेंगे कोई लुईस एसिड। सपोज कीजिए हमने ले लिया एनहाइड्रस AlCl3, क्या है ये, लुईस एसिड है आपका, ठीक है। तो अब यहाँ पर आपका प्रोडक्ट क्या बनेगा, अभी मैंने बताया कि अगर फोर्सफुली आप कहीं पे करा ही रहे हो electrophilic substitution reaction तो कौन कौन सी पोजीशन पे होगा, ऑर्थो एंड पैरा पे। तो यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर जो Cl2 है ये किस फॉर्म में होगा, Cl Cl, यानी एक Cl plus वाला एक माइनस वाला। तो यहाँ पर जो Cl plus वाला है वो रिंग के अंदर जा रहा है, ठीक है, Cl minus वाला नहीं जा रहा, Cl plus वाला जा रहा, ठीक है। तो एक Cl plus जो है वो रिंग के अंदर जाएगा और यहाँ पर आपका क्या होगा, यहाँ पर हाइड्रोजन होगा, H plus होगा, ठीक है। तो यहाँ से H और यहाँ से Cl minus, यानी माइनस HCl आपका बाहर निकल जाएगा, ठीक। एक Cl minus जो है ये आपका बाहर निकल रहा है, ठीक, H plus के साथ में, और एक जो ये Cl plus है ये आपका अंदर जा रहा है। कौन सी पोजीशन पे जुड़ेगा वो जाके, ऑर्थो पे। ये वाले क्लोरीन को आपको बिल्कुल छेड़ना नहीं है, इसको एज इट इज आपको रहने देना है। तो इसको आपने एज इट इज बना लिया, देन Cl plus आपका अंदर गया और यहाँ से क्या, ये H plus Cl minus के साथ बाहर निकला HCl के फॉर्म में, ठीक है। तो यहाँ पर ऑर्थो पोजीशन पे आके जुड़ गया क्लोरीन। ये कौन सा वाला क्लोरीन जुड़ा है, Cl plus वाला। प्लस एक और प्रोडक्ट आपका बनेगा, अब कौन सी पोजीशन पे बढ़ेगा, बनेगा ये पैरा पोजीशन पे। तो हमने एक और प्रोडक्ट बना लिया पैरा पोजीशन पे, ठीक है।
क्लोरीन यहाँ पे और एक पैरा पोजीशन पे। अगर अब आप इसका नाम लिखेंगे तो नाम इसका क्या हो जाएगा, ये कौन सी पोजीशन पे है, ऑर्थो पोजीशन पे, तो आपने लिखा ऑर्थो डाइक्लोरो, क्योंकि दो क्लोरीन है। ये रिंग का नाम क्या है, बेंजीन, तो ये हो गया ऑर्थो डाइक्लोरो बेंजीन। इसका नाम क्या हो जाएगा, पैरा पोजीशन पे हमने क्लोरीन लगाया है तो ये हो गया पैरा डाइक्लोरो बेंजीन। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्लोरीन के पास कितने लोन पेयर है, तीन है, ठीक है। यहाँ पर इनमें रिपल्सन क्या हो रहा है, हाई हो रहा है, ज्यादा हो रहा है। जब ज्यादा रिपल्सन हो रहा है इट मीन्स ये आपका कैसा प्रोडक्ट देगा, माइनर, ये देगा आपको माइनर प्रोडक्ट। और यहाँ पर आपका रिपल्सन कम हो रहा, ठीक है, क्योंकि एक क्लोरीन एक यहाँ पर है एक यहाँ पर, रिपल्सन यहाँ कम हो रहा, तो ये देगा आपको मेजर प्रोडक्ट, ये वाला देगा आपको मेजर प्रोडक्ट। इसको कहीं पर आप नोट डाउन कर लीजिए, मैं आपको नेक्स्ट समझा देती हूँ, ठीक है। नेक्स्ट हमें पढ़ना है Nitration, यानी NO2 प्लस, मतलब ये आपकी किसकी बात हो रही है, नाइट्रोनियम आयन के बारे में हम बात कर रहे हैं। यहाँ पे क्या होगा, सबसे पहले हमने लिया कोई हेलोएरीन, यहाँ पर हम क्या लेंगे, ये नाइट्रोनियम आयन की बात हो रही है, यहाँ पे हम लेंगे कॉन्सेंट्रेटेड HNO3, ठीक है। यहाँ पर हम एरो के ऊपर क्या ले रहे हैं, कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4। अब ये यहाँ पर एज अ कैटलिस्ट वर्क कर रहा है, जो आपका कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 है, सल्फ्यूरिक एसिड है, ये यहाँ पर एज अ कैटलिस्ट वर्क कर रहा। अब यहाँ पर आपका प्रोडक्ट क्या बनेगा, तो अभी मैंने बताया था कि कहाँ पर जुड़ेगा आके, ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन पे बात हो रही है NO2 प्लस की। अब यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर H प्लस होगा, ठीक है। अब यहाँ पर H प्लस होगा आपका, और यहाँ पर क्या है, HNO3 है, ठीक है, HNO3, और यहाँ पर देखिए NO2 है, मतलब यहाँ से आपका H और यहाँ से H, यानी H2 और ये यहाँ से एक ऑक्सीजन, H2O यहाँ से बाहर हो रहा। क्लियर हो रही है ये बात? यहाँ से क्या बाहर हो रहा है, H, यहाँ से भी H और यहाँ से एक ऑक्सीजन, मतलब माइनस क्या हो रहा है आपका H2O, बचा क्या हमारे पास NO2 प्लस, ठीक है, NO2 प्लस यही बच रहा। तो ये आपका आकर जुड़ेगा एक बार ऑर्थो पोजीशन पे, एक बार जुड़ेगा पैरा पोजीशन पे। तो यहाँ पर प्रोडक्ट हमारा अब क्या बन जाएगा, रिएक्शन को आप ध्यान से समझकर बनाएंगे तो आप इजीली सॉल्व कर पाएंगे। अब यहाँ पर एक बार ऑर्थो पोजीशन पे जुड़ेगा NO2, तो हमने लिख लिया, प्लस एक बार जुड़ेगा ये पैरा पोजीशन पे, ठीक है, एक बार ऑर्थो पे, एक बार पैरा पोजीशन पे। अब ये क्या है आपका, ये दोनों हैं आपके सब्स्टिट्यूएंट, ठीक है। तो अब इसका हम क्या कैसे नाम लिखेंगे, तो नाम हम हमेशा अल्फाबेटिकली लिखते हैं। तो प्रायोरिटी किसको हाई मिलेगी, क्लोरीन को, क्योंकि ये सी से आ रहा है, ठीक है, और ये आपका एन से आ रहा है, तो नंबरिंग करेंगे one two three four five six. First पे क्या है, क्लोरीन, तो हो गया वन क्लोरो, टू पे नाइट्रो, देन बेंजीन। नेक्स्ट देख लेते हैं, यहाँ पे क्या है, फर्स्ट पे आपका क्लोरीन है, one two three four, one chloro two nitro benzene, ठीक है। इसको कहीं पर आप नोट डाउन कर लीजिए, मैं नेक्स्ट आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ। इसको मैं रफ कर रही हूँ। अगर यहाँ पर भी आप देखें कि माइनर एंड मेजर प्रोडक्ट कौन बनेगा, तो कौन सा बन जाएगा, ये वाला आपका बन जाएगा। यहाँ पर रिपल्सन आपका ज्यादा हो रहा है, तो रिपल्सन ज्यादा हो रहा है तो ये देगा आपको माइनर, ठीक है, और ये वाला देगा आपको मेजर। नेक्स्ट हमें पढ़ना है Sulphonation, यानी SO3H+। यहाँ पर हमने लिया कोई हेलोएरीन, ठीक है, प्लस हमने लिया कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4, इसको हमने हीट किया, प्रोडक्ट क्या बन जाएगा अब हमारा। अब H2SO4 को आप ऐसे भी तो लिख सकते हैं ना, OH then SO3H, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होगा, हाइड्रोजन होगा, तो यहाँ से ये H और यहाँ से ये OH, यानी माइनस हो गया आपका H2O, बचा गया, यही तो बचा आपके पास SO3H। ये कहाँ जाकर जुड़ेगा, ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन पे। तो हमने क्या किया, प्रोडक्ट बना लिया क्लोरीन, यहाँ पे हमने लगा दिया SO3H प्लस एक और कौन सी पोजीशन पे जुड़ेगा, पैरा पोजीशन पे। यहाँ लिखा हमने क्लोरीन और पैरा पोजीशन पे हमने लिखा SO3H, ठीक है। अब ये आपका क्या है, सल्फोनिक एसिड है। सल्फोनिक एसिड की प्रायोरिटी जो होती है फंक्शनल ग्रुप में सबसे हाई होती है, फर्स्ट नंबर इसको दिया गया सल्फोनिक एसिड को, तो इट मीन्स नंबरिंग अब हमेशा यहीं से होगी। सल्फोनिक एसिड की प्रायोरिटी अब इससे ज्यादा हो गई, क्योंकि ये तो एज अ सब्स्टिट्यूएंट यहाँ पे वर्क कर रहा, बट ये आपका एक फंक्शनल ग्रुप है। तो अब इसकी फर्स्ट प्रायोरिटी यानी इसको देंगे हम फर्स्ट नंबर, इसको second, third, fourth, fifth and six, ठीक है। अब इसका नाम क्या हो जाएगा, नाम हम कैसे लिखते हैं, इसको मिला फर्स्ट नंबर, तो टू पे है आपका क्लोरो, ठीक है, तो हमने लिखा टू क्लोरो, ठीक है। उसके बाद फर्स्ट पे है सल्फोनिक एसिड, ठीक है, तो हमने क्या लिखा, पहले इसको रिंग का नाम लिखेंगे, तो पहले हमने लिखा टू क्लोरो बेंजीन, फर्स्ट पे है सल्फोनिक, तो आप लिख लीजिए वन सल्फोनिक एसिड, या वन को मेंशन करना जरूरी नहीं होता तो आप छोड़ भी सकते हैं, वन सल्फोनिक एसिड। इसका नाम क्या हो जाएगा, अब इसको हम देंगे first number, second, third, fourth, fifth and six. तो अब फोर्थ पोजीशन पे है क्लोरीन, तो इसका नाम हो गया फोर क्लोरो, देन बेंजीन, फर्स्ट पे है सल्फोनिक एसिड, वन सल्फोनिक एसिड। अब यहाँ पर भी इन दोनों में रिपल्सन ज्यादा हो रहा है तो ये देगा आपको माइनर प्रोडक्ट, ठीक है। यहाँ पर रिपल्सन कम हो रहा है तो ये देगा आपको मेजर प्रोडक्ट। क्लियर है इतनी बात? तो इसी तरीके से आपको एग्जाम में अगर आए तो आप इसको एक्सप्लेन करेंगे कि Sulphonation क्या है, Nitration क्या है, Chlorination क्या है। So that's all for today. I hope आज का वीडियो आपको यूजफुल लगा होगा। इस वीडियो से रिलेटेड कोई सा भी डाउट आ रहा है आपके मन में तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आया है तो उसे लाइक कर दीजिए, चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.